सौरव गांगुली यहाँ पर BCCI अध्यक्ष और राहुल द्रविड़ यानी कि NCA के पूर्व अध्यक्ष, दोनों ने ही यहाँ पर ठान लिया है कि किस तरह से आगे NCA की रूपरेखा बनेगी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नीव गोस्वामी और आप देख रहे हैं हमारा India News Sports का डिजिटल चैनल। यहाँ पर सौरव गांगुली और राहुल द्रविड़ ने एक तरह से एक सहमति की है और उन दोनों ने ये डिसीजन निकाला है कि आगे NCA की कमान यानी कि National Cricket Academy जो कि Bengaluru में स्थित है, इस National Cricket Academy की जो कमान होगी तेज़ गेंदबाजी की, वो Troy Cooley को दी जाएगी। Troy Cooley बहुत बड़ा नाम है तेज़ गेंदबाजी की अगर हम बात करें, वहां पर Troy Cooley का नाम सबसे ऊपर आता है और Troy Cooley को मनाना यानी भारत के बडिंग क्रिकेटर्स के लिए उनको मनाना, उनको बडिंग क्रिकेटर्स को आगे तैयार करना, ये सबसे बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है राहुल द्रविड़ की और BCCI अध्यक्ष सौरव गांगुली और जय शाह यानी कि जो सौरव गांगुली के साथ कंधे से कंधा मिला के चल रहे हैं इस वक्त BCCI में। तो अगर बात करें इस पूरे सिनेरियो की तो BCCI ऑफिशियल, एक वरिष्ठ BCCI ऑफिशियल ने हमें बताया कि सबसे बड़ी जो उपलब्धि है सौरव गांगुली की वो यही है कि उन्होंने Troy Cooley को मना लिया है। Troy Cooley एक बड़ा नाम है। 2005 में Ashes सीरीज हुई थी England और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, वहां पर Troy Cooley सबसे पहले जुड़े थे England के साथ एक कोच के रूप में, fast bowling coach के रूप में, और वहां पर England ने वो सीरीज जीती थी और कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया को एक बहुत बड़ा झटका यहाँ पर Troy Cooley ने दिया था। उसके बाद से Troy Cooley ने 2010 से और 2011 के बीच में यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की तेज गेंद की कमान संभाली और उसके बाद फिर वो ब्रिस्बेन में एक cricket क्लब के साथ ऑस्ट्रेलिया के जुड़ गए, जो कि वो डोमेस्टिक cricket क्लब है ऑस्ट्रेलिया का। फिर उसके बाद यहाँ पर Troy Cooley का नाम फिर से उठने लगा, Troy Cooley की मांग होने लगी और Troy Cooley को यहाँ पर बडिंग क्रिकेटर्स को ट्रेन करने के लिए BCCI और NCA तैयार हो गया है। तो NCA में आने से Troy Cooley के ये फ़र्क पड़ेगा कि आगे आने वाले समय में जितने भी बडिंग क्रिकेटर्स हैं उनकी तेज़ गेंदबाजी की जो धार होगी वो Troy Cooley के हाथ में होगी। साथ ही साथ यहाँ पर BCCI ने पूरी रूपरेखा जो बदली है वो इस तरह बदली है कि जो दो पूर्व भारतीय खिलाड़ी है यानी कि ऋषिकेश कानिटकर और शिव सुंदर दास, ये दोनों बल्लेबाजी कोच होंगे NCA में। वहीं इंडिया ए के लिए यहाँ पर जुड़ेंगे सितांशु कोटक और स्पिनर के रूप में आपको इंडिया ए के साथ दिखाई देंगे साईराज बहुतुले, ये स्पिन डिपार्टमेंट में आपको दिखाई देंगे। और वहीं पर तीन जो क्षेत्र शरण कोच यानी कि तीन जो कोच यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं जिनकी यहाँ पर हायरिंग हुई है BCCI की तरफ से, वो हैं सुभादीप घोष, दी टिलिप, टी दिलीप और मुनीश बाली। तो इस तरह से पूरी जो रूपरेखा है NCA की यानी कि National Cricket Academy की, वो बदलने की यहाँ पर ठान ली है VVSLaxman यानी कि नए एनसीबी NCA अध्यक्ष और सौरव गांगुली और राहुल द्रविड़ जो कि अब इंडियन इंडियन टीम के नए कोच हैं। तो आपको क्या लगता है Troy Cooley के आने से कितना फ़र्क पड़ेगा और आप Troy Cooley के बारे में कितना जानते हैं, ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ हमारे India News Sports के डिजिटल चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।